असलाम अलेकों आपके साथ चिकन निडल्स की रेसिपी शेयर करने चाहरी हूँ जो के बहुत ही डिलीशियस होती है जल्दी से बन जाती है और इसके लिए हमें बहुत जादा इंग्रेडियन्स की भी जरुरत नहीं होती है तो चलिए हम रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं यहां पर मैंने 300 g bonless chicken ले लिया है, उसे मैंने strips में cut कर लिया है, ऐसे लंबे-लंबे, अब इसमें हम add करेंगे 1 teaspoon लेसन का powder, यहां पर मैंने 1 teaspoon black pepper आड़ कर दिया है, 1 teaspoon red chili sauce है, 1 teaspoon black soya sauce है, और जो salt है हम टेस्ट के accordingly आड़ कर देंगे, और इन सब को हमें अच्छी तरह से mix कर ले अगर आपके पास लसन पाउडर नहीं है, तो आप इसमें अधरक लसन का जो paste होता है, वो भी आड़ कर सकते हो, और साती में हम इसमें कॉन फ्लार एड़ करेंगे, 1 tablespoon हमें बहुत सादा कॉन फ्लार इसमें नहीं दाला है, सिर्फ यह बाइंडिंग एजिन की तरह ही हमें य लिलिया है, उसे मैंने बारी-बारी कट कर लिया है, यहां पर मैंने पानी गरम करने रख दिया था, हम इसमें नोडल्स को बाइल करेंगे, तो यहां पर मैं थोड़ा सादा कर रही हूं, साती में हम इसमें 1 teaspoon के और आउल अड़ कर देंगे, इसमें हमारे जो नोडल्स से व नोडल्स परकिटी जो भी आप यूज करना चाहो, वह यूज कर सकते हो, यहां पर मैंने जब तक वह नोडल्स बॉल हो रहे हैं, यहां पर मैंने कडाई ले लिया है, और इसमें हम थोड़ा सा ओल दालेंगे, इसमें हमीं चिकन को फ्राइब करना इसलिए मैंने थोड़ा स बारी जूज करना मैं दाला है तो हम इसे चिकन को फ्राइब कर लेंगे प्लिटी हो बस हमें ऐसे चार से पांच मिनिट लगेंगे दोनों साइड के लिए आप बहुत ज़ादा इसे मत पकाईएगा यह बहुत अच्छे से बन जाते है जल्दी भी हो जाते है इस तरह से अगर आप बारी कट कर लेते हो तो यह देखिए इसमें अच्छा सा एक light golden color आजाए तो हमें इसे निकाल देना है और जो बाकी remaining है उसे भी हम इस तरह से ही deep fry कर लेंगे और side में रख देंगे यहाँ पर हमारे noodles boiled हो गए यह देखिए noodles को भी हमें बहुत सादा नहीं पकाना है क्योंकि हम मसालों के साथ भी इसे पकाएंगे तो यहाँ पर मैंने noodles निकाल दिये है और इसे हमें थंडे पानी में दो लेना है अच्छे से थंडे पानी में आप दो होगे यह आप आइस वाटर के साथ भी से दो सकते हो अच्छे तरह से तो यह चिप चिप नहीं होते और इसमें थोड़ा सो ऑईल दालके हम इसे side में रख देंगे मिक्स कर लीजिए थोड़ा सा ओयल दालके यहां पर वह सेमी ओयल है जिसमें मैंने फ्राय किया था हमारे चिकन को इसमें वन टेबल स्पून के करीम मैं जो गार्लिक होता है उसे बारी कट कर लिया है वह अड़ कर रही हो हलका सा जो गार्लिक में कलर आ जाए तो हम इसमें दाल देंगे और इन सब्जियों को हमें बहुत जादा नहीं पकाना है इसमें से जो क्रण्च है नहीं जाना चाहिए जो थोड़ा सा क्रण्च आता है न सब्जियों का वह बहुत अच्छा लगता है नूडल्स में भी यहां पर मैंने हाफ टी स्पून के करीब ग्रीन चील देंगे जो हमने बॉल करके रखा था साथी में मैं इसमें सोया सॉस एड किया है रेच चीली सॉस है कैचप एड किया इसमें मैंने और साथी में हम थोड़ा सा ब्लाक पैपर एड कर देंगे और जो सॉल्ट है वह में थोड़ा सी ही दालना है किके सॉसिस में भी सॉल्ट हो अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, यहां पर हमारे जो फ्राइट चिकन थे उसे एड़ कर देंगे, और इसे भी दाल के अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे, देखा कितनी जल्दी से हमारी यह रेसिपी बन के तयार हो जाती है, लास में हम इसमें वेनिगर एड़ करेंगे, और हमारी जोगेस की फ्लीम है, उसे आफ कर देंगे, तो यह हमारा डिलिशियस वाला यमी वाला नूडल्स रेड़ी हो गया है, उमीद करती हो आपको यह रेसिपी पसंद आई होगी, अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना साथी में आप ने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, थैंक यू, अल्ला हाफिज